नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। हम कर रहे हैं परीक्षा की तैयारियां और यहां छत्तीसगढ़ बोर्ड exam के लिए हमारी एक विशेष सीरीज चल रही है जिसका नाम है एग्जाम सीरीज मिशन 2023। ये आपको यूट्यूब पर और हमारे प्लेटफॉर्म दोनों जगह उपलब्ध हैं, लेकिन यदि आप हमारे एंड्रॉयड एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं और फिर वहाँ से जो है हमको एक्सेस करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ आपको मिलेंगे एडिशनल कंटेंट जैसे कि mind map, short notes, important questions और इसके साथ साथ करियर काउंसलिंग की भी फैसिलिटीज़ आपके साथ में अवेलेबल हैं। तो चलिए आइए हम बढ़ते हैं हमारे अगले चैप्टर की ओर और हमारा अगला जो चैप्टर है वो है किरण प्रकाशिकी एवं प्रकाशिकी यंत्र। यहाँ पर हम अगर तरंग प्रकाशिकी को भी मिला दें तो हमारे पास में कुल मिला के 14 अंक बनते हैं। अब इन 14 अंकों का जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसको हम एक बार ध्यान से देख लेते हैं कि हमारे पास में जो है कुल मिला के संभावनाएं 14 अंक की हैं। इन 14 अंकों की संभावनाओं में जो है हमारे पास में एक 5 अंक का एक प्रश्न आता है, तो 5 अंक यहाँ पे हो गए। उसके बाद में 3 अंक के 2 प्रश्न आते हैं तो 6 5 हो गया 11, 5 और 6, ठीक है। और इसके बाद में जो है बचे हुए अंक 6 5 11 हो गया, तो 3 प्रश्न आपको एक अंक वाले मिलेंगे और यहाँ पर जो है 6 5 6 6 12 और 2 14, इस प्रकार से आपको टोटल 14 नंबर मिल जाते हैं। ये जो 14 अंक आपको मिलने वाले हैं इसका जो है डिस्ट्रीब्यूशन हम लोगों ने समझ लिया। अब हमको ये समझना है कि इस 14 अंक को पाने के लिए हमको चैप्टर कौन कौन से पढ़ने पड़ेंगे। हमको सबसे पहले तैयारी रखनी पड़ेगी किरण प्रकाशिकी की। किरण प्रकाशिकी में भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं। फिर प्रकाशिकी यंत्र पढ़ेंगे और प्रकाशिकी यंत्र के बाद में जो है हमको तरंग प्रकाशिकी यानी कि वेव ऑप्टिक्स भी पढ़ना पड़ेगा। अब इन तीनों चैप्टर को मिला के 14 अंक तो आपको यहाँ पर मिले हुए हैं और इसके साथ साथ जो है जब आप लोगों ने प्रैक्टिकल का एग्जाम दिलाया तो वहाँ पर भी प्रकाश से जुड़े हुए बहुत सारे टॉपिक्स हैं और इस प्रकार से प्रकाश से जुड़े हुए बहुत सारे अंक यानी कि कम से कम 8 से 15 नंबर जो है आपको वहाँ पर भी मिल जाते हैं। तो इस चैप्टर की तैयारी जो है हमको वाइवा के लिए, इसके साथ साथ मुख्य परीक्षा के लिए, उसके बाद में हमारे प्रैक्टिकल एग्जाम्स के लिए, और अगर यदि आप जो है नीट या जेई जैसे एग्ज़ाम्स जो है अगर क्रैक करना चाहते हैं तो उस तैयारी के हिसाब से भी महत्वपूर्ण टॉपिक है। सबसे बड़ा पोर्शन है, सबसे ज़्यादा दमदार पोर्शन है और डरने की कोई बात नहीं है क्योंकि सबसे ज़्यादा आसान पोर्शन भी यही है। तो चलिए आइए शुरुआत करते हैं। आप लोगों को मैं एक बात बता दूं कि हम लोगों ने पहले भी यहाँ पर YouTube में जो है हमारी रेगुलर वीडियोस में आपने प्रकाशिकी से जुड़े हुए जो है बहुत सारे वीडियोस जो हमारे चैनल से देखे हुए हैं। यदि आपको जो है चैप्टर रिवाइज करना है तो मेरा रिकमेंडेशन ये है कि आप उन वीडियोस को रेफ़र करें, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा या फिर यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया जाएगा। हम यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ PYQ की बात करने वाले हैं और PYQ यानी कि पूर्व प्रश्न पत्रों से उठाए हुए प्रश्न, हम उनकी चर्चा करेंगे, विषयवार टॉपिकवार पूरे डिटेल में चर्चा करेंगे। तो बिल्कुल पेन कॉपी उठाकर तैयार हो जाइए और शुरुआत करते हैं इस चैप्टर की। चलिए आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला प्रश्न क्या है? सबसे पहला प्रश्न है आप लोगों के लिए कि क्रांतिक कोण किसे कहते हैं और यह किन किन बातों पर निर्भर करता है। ठीक है, चलिए क्रांतिक कोण की बात करने के लिए हम जो है पहले सेटअप तैयार कर लेते हैं। हमारे पास में सेटअप ऐसा है कि एक हमारे पास में कांच का टुकड़ा है, ये कांच ले लो या जो है जल ले लो या कुछ भी ले लो, तो ये एक सघन माध्यम है, ये एक सघन माध्यम है और ये बाहर जो है वायु है जो विरल माध्यम है। अब होता क्या है कि हमारे पास में सिचुएशंस कैसी हैं, आप ज़रा ध्यान दीजिएगा। हम क्या करते हैं कि जब भी प्रकाश की किरण किसी विरल माध्यम से सघन माध्यम की ओर आती है तब जो है वह अपने अभिलंब की ओर झुकती है। इसके विपरीत यदि प्रकाश की किरण जो है विरल माध्यम सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर जाएगी तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है। मतलब यहाँ पर जो है प्रकाश की किरण यदि इस प्रकार से जा रही है, चलिए इसको थोड़ा सा पहले ऐसे बना लेते हैं। यदि प्रकाश की किरण जो है सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर जा रही है तो ये जो उसका जो है सामान्य पथ होना चाहिए, ये इससे क्या होगा कि इससे दूर हटके जो है ये अभिलंब से दूर होती जाएगी इस प्रकार से। अब सिचुएशन ऐसी आती है कि यदि हम जो है इस कोण को, ये जो हमारा इस कोण का नाम आर रख देते हैं, तो यदि हम इस कोण को और बढ़ाते हैं, मतलब इस प्रकार से ये कोण बढ़ता है, तो ये जो हमारी प्रकाश की किरण है वह अभिलंब से और दूर होती जाती है। एक ऐसी स्थिति आएगी, एक ऐसी स्थिति आएगी जब प्रकाश के आपतन कोण का, सघन माध्यम में प्रकाश के आपतन का कोण का मान इतना हो जाएगा कि अपवर्तित कोण जो है, मतलब अपवर्तित किरण वह दोनों तलों को मिलाने वाले तल के समांतर चलने लगेगी या तल पर चलने लगेगी। इस कोण को हम क्रांतिक कोण कहते हैं। जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर जा रही हो, तब वह आपतन कोण जिसके लिए परावर्तन कोण का जो है अपवर्तन कोण का मान किसके बराबर हो, 90 अंश के बराबर हो, ऐसी स्थिति में इस आपतन कोण को हम क्या बोलेंगे, इस आपतन कोण को हम क्रांतिक कोण कहेंगे। इसके बाद में अगली कहानी क्या है, अगली कहानी ये है कि यदि प्रकाश की किरण में आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक हो तो प्रकाश की किरण दूसरे माध्यम में जाने की बजाय पहले ही माध्यम में लौट जाती है। इस घटना को प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। अब यहाँ पर जो है स्नेल का नियम लगाएंगे तो स्नेल के नियम के हिसाब से म्यू बराबर होता है साइन आई बटा साइन are. यहाँ पर जो है साइन are का मान जो है हम लोग क्या रखने वाले हैं, साइन are का मान जो है यदि हम जो है क्या देखें हम लोग कि आर का मान यदि सी के बराबर हो जाए, मतलब म्यू में जो है हमको यहाँ पर साइन are की बजाय साइन सी मिल जाता है, ऐसी स्थिति में आई का मान 90 अंश हो जाएगा और साइन 90 अंश का मान होता है 1, और इस प्रकार से जो है हम लोगों ने यह सिद्ध कर दिया कि म्यू बराबर 1 बटा साइन सी। यही हमको जो है यहाँ पर प्रूफ करना था। ठीक है, तो क्रांतिक कोण को परिभाषित कीजिए और इसका माध्यम के अपवर्तनांक के साथ संबंध स्थापित कीजिए। क्रांतिक कोण वह कोण है जिसके लिए सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर जाने वाली प्रकाश की किरण जिस कोण पर आपतित हो उसके लिए अपवर्तित कोण का मान 90 अंश हो जाए, और उसके बाद में आप लोगों ने संबंध स्थापित कर लिया। यह 2021 में पूछा गया प्रश्न है और जो है यहाँ पर आपको कितने अंक मिलने की संभावना है, ये 3 अंक के लायक प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है प्रकाश की तंतु क्या है, यह किस सिद्धांत पर कार्य करता है, और किरण आरेख खींच कर समझाइए कि प्रकाश की तंतु किस प्रकार प्रकाश की सिग्नों को संचलित करता है, इसके उपयोग लिखिए। यह 2021 में पूछा गया प्रश्न है और 2022 में जो है एक और प्रश्न पूछा गया है जिसमें पूछा है कि प्रकाश की तंतु क्या है, इसके उपयोग लिखेंगे। ठीक है, प्रकाश की तंतु का वर्णन निम्न बिंदुओं के आधार पर कीजिए। पहला सिद्धांत, दूसरा बनावट, तीसरा कार्यविधि, चौथा रेखाचित्र और पांचवा उपयोग। तो अब हम लोग जो है चलिए इसका भी काम कर लेते हैं। सबसे पहले प्रकाश की तंतु के बारे में समझिए कि इसके लिए जो सिद्धांत है वह कौन सा है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। ये जो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। इसके बाद में जो है आप पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत को लिख दीजिए कि यदि प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर जाती है तो वह अभिलंब से दूर हटती है। आपतन कोण के ऐसे मान के लिए जिसके लिए अपवर्तन का कोण 90 अंश हो जाता है उसे हम क्रांतिक कोण कहते हैं। और यदि प्रकाश की किरण क्रांतिक कोण से अधिक कोण पर आपतित हो तो वह दूसरे माध्यम में जाने की बजाय पहले ही माध्यम में वापस लौट जाती है। इसी घटना को पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। ये बताने के बाद में हम लोगों ने एक स्ट्रक्चर बनाया। यहाँ पर जो है हम बेलनाकार एक तार ले रहे हैं जो कि कांच या फिर इसी प्रकार के किसी पारदर्शी माध्यम से बनी हुई है। इस के अंदर जो है हम एक और इसके अंदर जो है हम एक और लेयर डालेंगे और ये लेयर हो जाएगी प्रकाश की तंतु की। अब यहाँ पर क्या होता है कि ये जो हम लोग बीच में देख रहे हैं ये असल में एक सघन माध्यम का कांच है। तो ये जो है सघन माध्यम का कांच है और इसकी तुलना में यह एक विरल माध्यम का कांच है। अब यहाँ पर जब भी प्रकाश की किरणें किसी विशेष कोण पर आपतित की जाती हैं तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण वह टकराकर वापस लौट जाती है और इसी तरीके से कई बार जो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन होने लगता है, जिससे जो है हमारा सिग्नल जो है वह प्रकाश की गति कितनी होती है भैया? प्रकाश की गति होती है 3 × 10 की घात 8 मीटर प्रति सेकंड। इसका मतलब ये है कि ये करोड़ों बार यहाँ पर पूर्ण आंतरिक परावर्तन से होकर गुजरे फिर भी हमारे सिग्नल की गति बहुत ही तीव्र हो जाती है और इससे जो है सूचना संप्रेषण यानी कि कम्युनिकेशन बहुत ही आसान हो जाता है। यहाँ पर दो लेयर होते हैं, एक आंतरिक लेयर होता है जो अधिक यानी कि जिसका जो है जो घनत्व अधिक होता है या फिर जो जिसका जो है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होता है, इसकी तुलना में बाहरी जो आवरण है यह कम घनत्व का होता है और इसको जो है बचा कर रखने के लिए इसके ऊपर हम क्या कर सकते हैं, इसके ऊपर हम प्रोटेक्टिव कवर चढ़ा सकते हैं। इसके ऊपर हम प्लास्टिक का जैसे कांच मतलब जैसे लाल पीले हरे नीले रंग के जो है आप तार के ऊपर लगे हुए प्लास्टिक देखते हैं, उसी तरीके से यहाँ पर सुरक्षात्मक जो है कवर यहाँ पर लगाया जा सकता है। तो ये हो गया प्रकाश की तंतु। अब हम पूछेंगे कि इसका उपयोग क्या होता है। इसका उपयोग होता है सूचना संप्रेषण में, इसका उपयोग होता है इंटरनेट चलाने में, इसका उपयोग होता है वायुयानों में जहाँ पर कम्युनिकेशन के लिए यानी कि सिग्नलों का आदान प्रदान करने के लिए हम भारी धातुएं नहीं लगा सकते, हम वहाँ पर ऑप्टिकल फाइबर का उपयोग करते हैं। इसके साथ साथ इसका उपयोग साज सज्जा के लिए भी किया जाता है। आपने एंडोस्कोपी जो है देखी होगी, जहाँ पर जो है हम दिल में या फिर शरीर के किसी दूसरे हिस्से में छेद करते हैं और छेद करने के बाद में अंदर का नज़ारा देखते हुए बाहर से रोबोट की सहायता से ऑपरेशन कर लेते हैं, वह भी पूर्ण आंतरिक परावर्तन का यानी कि प्रकाश की तंतु का उपयोग है। जियो फाइबर आप लोगों ने सुना है, जियो फाइबर इसी से चलता है, ठीक है। तो इस प्रकार से इसके बहुत सारे उपयोग हैं। अब अगला प्रश्न क्या है, किसी गोली पृष्ठ के लिए हमको सिद्ध करना है कि 1 बटा म्यू बटा वी ऋण 1 बटा यू बराबर यहाँ पर जो है, ठीक है, चलिए ये वाला जो है सिद्धांत, ये जो है हमको सिद्ध करना है। तो ये 2022 में पूछा गया प्रश्न है और इसके बारे में विशेष चर्चा करने के लिए हम मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।